इसमें क्या करना है आप ध्यान देना। ये एक एरे मैं बना रहा हूँ, थोड़ा बड़ा मुझे रखना पड़ेगा। वैसे भी क्विक सॉर्ट बड़े एरे पे बहुत अच्छे से काम करता है और बहुत फास्ट तरीके से काम करता है। इसके लिए मैं यहाँ पे एक एरे को थोड़ा बड़ा बना रहा हूँ। उसके बाद मैं कुछ ब्लॉक्स बनाता हूँ यहाँ पे, ये देखो, ये पहला। अब इसमें बहुत सारे ब्लॉक्स बनेंगे, ये देख सकते हो आप। चाहिए तो इतने रहने देता हूँ। अब मैं कुछ नंबर्स हैं जो इसमें स्टोर कर देता हूँ, जैसे 51 2। उसके बाद इसको मैं सबसे पहले ज़ीरो नंबर असाइन करता हूँ, वन टू, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है। तो ध्यान दो आप लोग यहाँ पे, इस तरीके से मैंने ये नंबर्स यहाँ पे लिख लिए हैं, आप लोग देख सकते हो। और इस तरीके का ये एरे है। इसको हमें अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में, इस एरे को क्विक सॉर्ट का यूज़ करके। इससे पहले जो हमने टेक्निक्स पढ़ी थी उसमें हम लोगों ने एक बबल सॉर्ट पढ़ा था, हम लोगों ने सिलेक्शन सॉर्ट पढ़ा था, हम लोगों ने इंसर्शन सॉर्ट भी पढ़ा था, तीनों। अब हम बात कर रहे हैं क्विक सॉर्ट की। उसके बाद अब उसके बाद मर्ज है और एक रेडिक्स सॉर्ट है। तो जो क्विक सॉर्ट है उसमें देखो अब आगे क्या होगा। यहाँ पे पिवोट लिखता हूँ, पिवोट की वैल्यू कितनी कर दूँ, कितनी कर दूँ, पिवोट की जीरो कर देता हूँ, हाँ। और इसका नाम है ए। पिवोट को उसकी सही जगह पे ले जाना है। आपका पिवोट हमेशा 51 ही रहेगा और मतलब जीरो, मतलब 51 अगर चला गया, मान लेते हैं इधर अगर गया तो आपका पिवोट 12 हो जाएगा। ध्यान रखना 51 जिधर इंडेक्स वो आपका पिवोट माना जाएगा। उसके बाद एक लेफ्ट नाम की भी मेमोरी बनाता हूं और उसमें जीरो रखता हूं, पहला लेफ्ट। और एक राइट ना, अरे टी नहीं लिखा मैंने, और एक राइट नाम की मेमोरी बनाता हूं और उसमें रख देता हूं थर्टीन ना, लेफ्ट में जीरो राइट में थर्टीन। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया pivot is equal to zero, left is equal to zero, right is equal to thirteen, ये भी लिख दिया मैंने इस तरीके से। यहाँ तक तो हो गया। अब और आगे जाते हैं। अब हम क्या करते हैं, शुरुआत देखो क्या करनी है हमें ना, राइट वाले को एक एक करके कम करना है और कंपेयर भी राइट से ही करना है, क्योंकि आप लेफ्ट वाले को कंपेयर राइट, आपका पिवोट जो है वो हमेशा राइट से शुरू करो कंपेयर करना। तो सबसे पहले आपको आपके ए ऑफ पिवोट को, ए ऑफ पिवोट मतलब कितना?
नहीं, ए ऑफ पिवोट 51, क्योंकि पिवोट 0 है और ए ऑफ 0 मतलब कितना, 51। इसको कंपेयर करना है किसके साथ, पीछे की तरफ से कंपैरिजन शुरू करना है, मतलब ए ऑफ राइट से। मतलब आप लिख सकते हो कि जब तक छोटा है या बराबर है, कौन, यहां लिख सकता हूं वाइल जब तक ए ऑफ पिवोट मतलब 51 जब तक छोटा है किससे, राइट साइड वाले से। मान लेते हैं इधर कुछ देर के लिए इधर है 83, है क्या छोटा आपका पहला एलिमेंट लास्ट वाले से? हाँ, तब तक माइनस माइनस करो, मतलब आप राइट को कम करो बस। अभी तो कम करोगे राइट को, राइट कितना हो जाएगा 12, 13 है ना, तो कितना हो जाएगा 12। क्यों? क्योंकि आपने बोल दिया कि कब तक चेक करो, जब तक पिवोट छोटा या बराबर है तब तक। छोटा है अभी पिवोट हमारा 51 है, बराबर कम होगा, इधर आके रुक जाएगा, मतलब जहां पे भी छोटा मिलेगा बड़ा मिलेगा उधर रुक जाएगा। यहां तक तो हो गया। देखो मैंने बोल दिया आपको कि जब तक ए ऑफ पिवोट छोटा है तब तक आपको क्या करना है, यहाँ पे माइनस माइनस करना। चलो किया, इतना ही छोटा था यहाँ तक पिवोट, अब 1 जो है वो छोटा है, पिवोट छोटा नहीं है, तो इधर आके आखिर में लूप के बाहर आओगे इधर। अब देखो अगर छोटा नहीं रहा तो अब इसको उठा के उधर ले जाना है और उसको उठा के इधर लाना है, ये काम करना है। क्योंकि हमेशा आपको भी पता है छोटा लेफ्ट में होना चाहिए, बड़ा राइट में होना चाहिए। तो इस चीज का भी ध्यान रखो कि छोटा कहाँ होना चाहिए और बड़ा कहाँ होना चाहिए। तो आपके भी हिसाब से कि 1 छोटा है उसकी सही जगह इधर है और 51 बड़ा है उसकी सही जगह इधर है। अभी तो इधर न, आपको उसको कहीं और आएगा वो, अभी के लिए मैं मान लेता हूँ वो इधर आएगा। अब देखो आगे, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि जब अगर 1 को आपको मान लेते हैं इधर रखना, किधर, इधर ना, इधर रखना, तो इधर वाला डिलीट हो जाएगा। एक काम करो इसको टेम्प में रख लो 51 को, तो मैं लिख देता हूं टेम्प में, यहां लिख दूं क्या, इफ यदि ए ऑफ पिवोट छोटा है किससे, सॉरी बड़ा है, अगर बड़ा है किससे, ए ऑफ राइट से, तो वो स्वैप कर लो। एक केस और हो सकती है, दोनों बराबर हो, बराबर होने पे कुछ मत करो, कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ मैंने यहाँ लिखा हुआ है यदि बड़ा है तो ये काम करना है। आप लिख सकते हो यदि बराबर है तो रिटर्न कर दो, चाहो तो लिख सकते हो क्या, यदि पिवोट यदि बराबर है ए ऑफ राइट के, ऐसा हो सकता है कि जब दोनों बराबर हो तो ऐसे टाइम पे क्या करो, रिटर्न कर दो, कुछ मतलब कुछ मत करो, उसका ये मतलब है रिटर्न खत्म कर दो, इसके आगे आपको नहीं जाना है। हाँ लेकिन यदि ऐसा है तो क्या करना है वो तो बताना पड़ेगा ना। तो टेम्प में क्या रख दूं, हाँ ए ऑफ पिवोट मतलब पहला एलिमेंट रख दो टेम्प में संभाल के। अब ए ऑफ पिवोट में क्या रख दो, हाँ A of right.
Sir screen
Screen नहीं दिख रही क्या किसी को?
हेलो.
हाँ किसी को स्क्रीन नहीं दिख रही है?
सर दिख रही है।
सर स्क्रीन नाही दिसत आहे.
सोनाली तुमको स्क्रीन नहीं दिख रही, एक बार देखो तुम, अ, अ, क्लोज करके फिर से चालू करो, फिर से कनेक्ट करो, हो सकता है हो जाएगा फिर। मैं भी लगे तो यहाँ से एक बार वापिस से शेयर कर लेता हूँ, तुम भी कर लो वहां से। यहाँ तक हुआ, अब क्या करूँ, ए ऑफ राइट में रख दो टेम्प को।
ओके.
टेम्प कितना है, टेम्प है हमारा 51, मतलब 51 इधर जाएगा, 1 इधर जाएगा, लिख लेता हूँ। 1 इधर आया और 51 किधर गया, इधर। ये भी काम हमारा पूरा हो गया। हो, अब लेकिन आपने कोड लिखना आप भूल गए, रुको बताता हूँ कौन सा पता है। इसको थोड़ा नीचे ले लेता हूँ, इसको रहने देता हूँ, ये जैसा है। खाली आपको बता देता हूँ एक कोड यहाँ पे और लिखना है, एक लाइन और लिखनी है, और वो ये है कि पिवोट को कर दो राइट, राइट जितना है, राइट कितना है 12 है, तो राइट को कितना करने को बोल दिया, पिवोट को कितना बोल दिया, ट्वेल्व। क्यों? क्योंकि आपका 51 उधर चला गया। मैंने क्या बोला था, अगर 51 उधर चला आए तो वो आपका पिवोट वो इंडेक्स हो जाएगा, बराबर। अब अगर राइट साइड में आपका पिवोट आ गया तो अब लेफ्ट से शुरू करो। ये प्रोसेस हो गई, ये छोड़ दो। अब एक प्रोसेस और लिखनी है, वाइल जब तक, जो ये इधर, इधर लिखा था सेम मैं इधर लिखने जा रहा हूं अब। ये देखो, वाइल जब तक ए ऑफ पिवोट आपका बड़ा है या बराबर है किससे, ए ऑफ लेफ्ट से। उल्टा हो गया, लेफ्ट कितना है, जीरो, मतलब अब आपका इसकी बारी है। तब तक क्या करना है, जब तक बड़ा है तब तक लेफ्ट को प्लस प्लस करना है। डायरेक्ट लिख देता हूं, लेफ्ट प्लस प्लस, लेफ्ट बढ़ना शुरू हो जाएगा। क्या 51 बड़ा है वन से? हाँ, ये वन हो जाएगा। क्या 51 बड़ा है टू से? हाँ, आ, ये बढ़ जाएगा। क्या 83 बड़ा है? नहीं। जब नहीं बड़ा है तो लूप के बाहर आओगे आप, और लेफ्ट तो इस समय टू है। यही वाली स्टेप, यदि ए ऑफ पिवोट यदि छोटा हो गया, हाँ ये छोटा हो गया 83 से, मैंने आपको बोला ना छोटा रहा तो लेफ्ट में आएगा, बड़ा रहा तो राइट में, जो भी हो। तो क्या करना, तो यदि छोटा हो गया किससे, लेकिन ए ऑफ लेफ्ट से। ए ऑफ लेफ्ट तुम बताओ कितना है, A of left 83, very good. और आगे जाते हैं अब। उसके बाद मैं लिखता हूं यहाँ पे, थोड़ा नीचे ले लेता हूँ। अब क्या लिखूं यहाँ, टेंथ में रख दिया जाए क्या, हाँ बोलो कितना है ए ऑफ पिवोट, बताओ चलो कितना, 51। हाँ नहीं ध्यान है, तुम बता सकती हो कितना है? हाँ 83 है, ओके। उसके बाद तुम बताओ ए ऑफ पिवोट कितना है, तुम 12 किधर है, है मुझसे 12 तो नहीं दिख रहा कहीं, डेटा कहाँ पे है 12? A of pivot, pivot कितना है, 12 है, ठीक है। A of pivot, A of 12 कितना है, 51। मैं ये पूछ रहा हूं आपसे, उसके बाद दूसरी चीज ये कि यहाँ पे मैंने लिखा जब तक ए ऑफ पिवोट मतलब आपका 51 जब तक बड़ा नहीं हो, बड़ा या बराबर नहीं है, किस बराबर है किसके, ए ऑफ लेफ्ट के, हाँ बराबर है, 51 बड़ा ही है 1 से, इसलिए आपको लेफ्ट को प्लस प्लस करना है, करते जाओगे करते जाओगे और यहाँ पे आके रुक जाओगे। क्योंकि यहाँ पे इसलिए रुकोगे क्योंकि आपका ये जो है 83 हो गया, अब ये बड़ा हो गया और ये छोटा हो गया, तो लूप के बाहर आए। इधर इफ यदि ए ऑफ पिवोट मतलब 51 यदि छोटा है ए ऑफ लेफ्ट के, ए ऑफ लेफ्ट आपका कितना है 83, हाँ छोटा है, तो क्या करना है, पिवोट को उठा के मतलब 51 को उठा के टेम्प में रख देना है, मतलब 51 टेम्प में रखा। अब ए ऑफ पिवोट पे मतलब ए ऑफ 12 पे क्या रखना है, क्या ए ऑफ लेफ्ट कितना है, ए ऑफ लेफ्ट तुम बताओ, ए ऑफ लेफ्ट कितना है, तुम बता दो। 83, गुड। इस 83 को उठा के किधर रखना है, ए ऑफ 12 पे। ओके यहाँ रख देता हूँ। उसके आगे जाता हूं मैं, दो बार 83 है क्या? हाँ क्या था, 8 था, किधर, इधर 8 था क्या? 51 यहाँ पे ठीक है ना, अभी जाने दो, चलो 83 की जगह 84 ले लेता हूँ, चलो कि ये इधर 84 था ऐसा समझते हैं, चलो ये 84 इधर आया बराबर 51 की जगह पे। उसके बाद आप क्या लिखोगे आगे, ए ऑफ लेफ्ट में क्या रख दूं, टेम्प। टेम्प में हमने 51 संभाल के रखा था, वो लेफ्ट में इधर रख देंगे, तो इधर आ जाएगा 51। ओके उसके बाद देखो, उसके बाद अब वापिस से पिवोट को कितना कर दो, कितना लेफ्ट, लेफ्ट कितना है 2 है, पिवोट हो जाएगा, सही बात है, 51 इधर आ गया तो ये 2 हो जाएगा। ये भी याद रखना, ये नहीं किया तो सब गलत हो जाएगा। अब उसके बाद अब वापिस से राइट को कम करना, राइट कितना है 12 है, 12 के बाद इसको और कम करोगे 59 होगा, तो क्या 59 और 51 बराबर, अभी कोई दिक्कत नहीं, और कम करो 68 और 59 कोई प्रॉब्लम नहीं, 7, हाँ अभी ये छोटा मिला, छोटा मिला तो इसको क्या करना है, इसको उठा के इधर लाना है और इसको उठा के उधर ले जाना है, मतलब आपका कम करते करते राइट कितना हो गया 9, लिख देता हूं इधर राइट 11 था, फिर 10 हुआ, फिर 9 हो गया, ओके 9 होने पे रुके। उसके बाद।
ए ऑफ़ पिवोट कितना है? पिवोट आपका है टू ए ऑफ़ टू मतलब फिफ्टी वन उसको टेम्प में रख दो ओके बाद में ए ऑफ़ राइट को मतलब ए ऑफ़ नाइन को मतलब किसको? सेवन को। सेवन को रख दो किधर? ए ऑफ़ पिवोट पे मतलब इस जगह पे। मैं लिख देता हूँ ना डायरेक्टली इधर आ जाएगा क्या? सेवन और इधर आ जाएगा कहाँ पे? सेवन की जगह पे क्या? फिफ्टी वन ये भी लिख देता हूँ। हो गया? हाँ और लास्ट में किसकी वैल्यू बदलनी है? पिवोट को कितना कर देना है? मतलब कितना हो जाएगा पिवोट? नाइन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका जो राइट है वो इस समय नाइन है तो पिवोट नाइन हो गया क्योंकि फिफ्टी वन उधर चला गया। अब किसको बढ़ाना है? लेफ़्ट को। अब बारी लेफ़्ट की है। अब लेफ़्ट को जब मैं बढ़ाऊँगा, किधर गया मेरा लेफ़्ट? लेफ़्ट इस समय कितना है? टू है। टू है। उसके बाद बढ़ेगा थ्री होगा। थ्री कंपेयर होगा किससे? फिफ्टी वन से। तो पता चला फिफ्टी फोर की सही जगह उधर है और ये इधर आएगा ना। तो थ्री कर दिया आपने किसको? लेफ़्ट को। ओके, अब ये उधर जाएगा, किधर? इधर। इधर क्या आ जाएगा? फिफ्टी फोर। मतलब ये प्रोसेस होगी, कोड बार बार नहीं लिखना, एक ही बार लिखना है। और उसके बाद आ, कौन है यहाँ पे? फिफ्टी वन किधर आ जाएगा? इधर। और पिवोट कितना हो जाएगा? थ्री हो जाएगा, क्योंकि लेफ़्ट जितना है उतना पिवोट को कर देना है। किधर गया पिवोट? हाँ, अब क्या करना है आगे? वापिस से राइट को क्या करना है? कम करना है। तो जैसे ही मैं राइट को वापिस से कम करना शुरू करूँगा, कहाँ गया मेरा राइट? एट। इसको कम करोगे और तो ये हो जाएगा सेवेंटी थ्री, मतलब सेवन। राइट कितना है? नौ है, बराबर। नौ को कंपेयर करना आपको फिफ्टी वन से कोई दिक्कत नहीं, आठ तो करोगे ना राइट को, और कम करोगे, फिर एटी फाइव होगा, और कम करोगे, फिर से सेवेंटी थ्री होगा, फिफ्टी वन से कंपेयर कर रहे हो आप, और कम करना पड़ेगा, नाइन्टी सेवन होगा, और कम करोगे, फाइव। जैसे ही फाइव मिला, आप क्या करोगे? अब सेवन को इधर, नाइन को इधर करोगे, सॉरी फिफ्टी वन को इधर और नाइन को उधर करोगे। ओके, तो यहाँ पे फिफ्टी वन आ जाएगा। ये वाली जब प्रोसेस चलेगी तो फिफ्टी वन इधर आ जाएगा और उसके बाद नाइन इधर आ जाएगा। और आपके पिवोट की वैल्यू क्या हो जाएगी? फाइव हो जाएगी। फाइव की तरह हाँ जितना राइट है उतनी हो जाएगी। ये क्या इधर लिखा है आपने? वापिस से अब आते हैं इधर। इधर आने के बाद क्या होगा कि वापिस से देखेंगे कि जब तक ए ऑफ़ पिवोट बड़ा है मतलब हाँ 51 जब तक बड़ा है, किससे? लेफ़्ट से। लेफ़्ट कितना है? थ्री है। थ्री पे क्या है? ना बड़ा है, फिर ये फोर होगा। बढ़ाएँगे लेफ़्ट को, फोर और बढ़ेगा, फाइव हो जाएगा। जब आपका पिवोट और लेफ़्ट बराबर हो जाए और राइट भी उतना ही हो जाए, देखो पिवोट लेफ़्ट और राइट, देख रहे हो? पाँच पाँच पाँच, तो आपको लूप के बाहर आना है। प्रोसेस वन हो गई, 51 को उसकी सही जगह मिल चुकी है, उसके राइट साइड के सारे एलिमेंट उससे बड़े हैं, उसके लेफ़्ट साइड के सारे एलिमेंट उससे छोटे हैं। तो कितनी ज़्यादा सॉर्टिंग हो चुकी है यहाँ पे। तो इस तरीके से इसकी सही जगह मिली। अब क्या करना है, अब ज़ीरो टू फोर को अलग कर देना है। कहाँ तक, रुको बताता हूँ। अभी एक प्रोसेस हुई है, एक स्टेप हुई है, कहाँ गया? ज़ीरो टू फोर इधर अलग कर देना है। फिफ्टी वन को उसकी सही जगह मिल गई ना इसके लिए, ये देखो अलग कर दिया मैंने। और उसके बाद अब पिवोट इसको मानना है, फिर बाद में पता चलेगा इसकी यही सही जगह है, ठीक है, बाद में ये अलग हो जाएगा, समझे? फिर बचेगा इतना अलग, फिर इसको पिवोट मानना है, फिर पता चलेगा इसकी सही जगह यही है, इसको अलग कर दो, फिर इसको पिवोट मानना है, बाद में पता चलेगा सिक्स वगैरह इधर आएगा, ये अपनी सही जगह पे जाएगा, कुछ भी हो सकता है। फिर वैसे इधर भी, तो ये कंटिन्यूअसली चलता रहेगा और आपको कैलकुलेट करके रिजल्ट देगा। ये एल्गोरिदम है इसका, इस तरीके से एल्गोरिदम बनाना है, इस तरीके से प्रोग्राम बनाना है।